अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद इमरान।
जी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Applied Physics के एक्सपेरिमेंट नंबर टू को आज हम कंटिन्यू करेंगे और इसमें हम torsion Pendulum के हवाले से, torsion Pendulum जो है उसकी बात करेंगे। इसमें हम damping की बात करेंगे, damping क्या इफ़ेक्ट रखता है, और लैब ऑलरेडी मैं इसके ऊपर थोड़ी बहुत प्रिसाइजली आपको बता चुका था। Torsion Pendulum जो होता है वो एक अनस्टेबिलिटी लेवल के ऊपर तकरीबन काम करता है। जैसे मिसाल के तौर पे मैं इसको अगर चला दूँ तो अपने ज़ीरो पे वापस आने में इसे अच्छा खासा टाइम जो तकरीबन तीन से साढ़े तीन मिनट तक लग जाते हैं, ठीक है। तो ये हम इसको अगर अनस्टेबिलिटी काउंट करें तो इस इसे हम कहते हैं ट्रांजिएंट या अनस्टेबिलिटी। इसे हम ट्रांजिएंट या अनस्टेबिलिटी को बैलेंस करने के लिए damping अप्लाई करते हैं, जो कि स्टेबिलिटी भी कहलाती है। यानी अनस्टेबिलिटी की इस कंडीशन को स्टेबिलिटी करने के इस अमल को हम damping कहते हैं। Damping एक फैक्टर होता है जो कि अनस्टेबिलिटी को स्टेबिलिटी में तब्दील करता है और इस oscillations जो कि इसमें कंटिन्यूस लेवल की अब तक हो रही हैं उसको ख़त्म करता है। फर्दर मोर आपका जो इक्वेशन बनती है torsion Pendulum की वो ये मेंशन है यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन के अंदर। देन इसमें हम damping अप्लाई करते हैं, damping coefficient इक्वेशंस। बहरहाल हम इतनी डिटेल में इसमें बात नहीं करेंगे क्योंकि मैं जस्ट समराइज़ करके आपको कराना चाहता हूँ, क्योंकि मैं डेमोन्स्ट्रेट वीडियो भी करनी है इसमें। इसके पार्ट्स हैं जिसके अंदर ये किस तरह काम करता है। तो फर्दर मोर इवन अभी भी देखें तो ये oscillations में है, अनस्टेबिलिटी के अंदर है, जो अपने ट्रांजिएंट को कंटिन्यू किया हुआ है, कम ज़रूर हो रहे हैं लेकिन ख़त्म नहीं हो रहे। इसे ख़त्म किया जा सकता है damping के ज़रिए। इसके फर्दर फनोमेना को अगर मैं एक्सप्लेन करूँ तो देखें ये damping ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता जा रहा है, होता जा रहा है और आखिर में जाके बहुत माइन्यूट रह जाता है लेकिन होता रहता है। जैसे यहाँ दिखाऊँ मैं दोबारा कि अभी भी हो रहा है, तो वही चीज़ है कि वेव ऊपर वेव नीचे वेव ऊपर वेव नीचे, तो ये cyclic process repeat and repeat and repeat होता रहता है। इस प्रोसेस को बिल्कुल स्टेबल स्ट्रेट लाइन में करने के लिए हमें एक फंक्शन की ज़रूरत पड़ती है जो कि damping फंक्शन कहलाता है, ताकि इसको स्टेबिलिटी के अंदर ट्रांसफॉर्म किया जा सके। अच्छा, इसके लिए इसमें जो पार्ट्स हैं जैसे यहाँ बताए गए हैं वो मेंशन है, आप वीडियो रोक के भी देख सकते हैं, मैं रिपीट कर देता हूँ, उसे बता देता हूँ। नंबर वन जो है वो स्केलिंग रिंग है आपका, जो इसमें बताया गया है स्केलिंग रिंग, जो कि एक से बीस तक के साइक्लिक स्केल्स के ऊपर है। फर्दर मोर टू की बात करें तो वो Pendulum बॉडी है, pointer of for deflection, pointer of phase deflection and coil spring, जो कि एक ये लगा होता है, इसे कॉइल ऑफ स्प्रिंग कहते हैं। फर्दर मोर एक exciter होता है हमारे पास जो कि पुश रॉड और ड्राइव व्हील फॉर एसेंट्रिक होती है, जो कि ये है जनाब, ठीक है, वो हमारे सामने यहाँ पे मेंशन भी है।
Furthermore electromagnetic eddy current brake इसमें मौजूद होता है एक, जो कि ये यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। तो फर्दर मोर exciter मोटर है इसमें, जो कि coarse control for excitation voltage और fine control for ex excitation voltage होता है। एक्सपेरिमेंटल सेटअप जो है आपका वो इस तरीके से करा जाता है, जो कि ऑलरेडी हमने इसको फिक्स किया हुआ है, आप देख रहे होंगे इसके साथ। फर्दर मोर अगर आप यहाँ देखें तो इसमें एक स्विच बटन भी है ऑन और ऑफ़ करने का, जो कि ऑन हो जाता है और ऑफ़ हो जाता है। तो ये सप्लाई है इसमें, जिसको एडजस्ट किया जा सकता है। फर्दर मोर इसमें जो सप्लाई होती है वो माइन्यूट से दी जाती है, बहुत ज़्यादा नहीं दी जाती, जिसके एडजस्टमेंट के लेवल के मुताबिक मौजूद होती है इसमें। फर्दर मोर हम इसकी oscillations को और जो Amplitude जिसको हम रिप्रेजेंट यहाँ कर रहे हैं कि I equal to zero, I equal to point two, I equal to point four ampere वगैरह वगैरह, तो उसके मुताबिक हम इसमें एडजस्टमेंट कर रहे होते हैं। एंड damping coefficient जो इसमें जीटा होता है उसके मुताबिक इसे एडजस्ट करते हैं। फर्दर यहाँ पे इसकी कैलकुलेशंस है किस तरीके से एडजस्ट की जाती हैं और ऑब्जर्वेशन फिल की जाती है। मैं यहाँ पे आप वीडियो देख के भी इसे देख सकते हैं और ये सारी की सारी कैलकुलेशन आपको भी मेंशन मैनुअल पे करनी होगी। फर्दर मोर अगर हम यहाँ पे बात करें तो क्योंकि ये सॉल्व हुई भी है जस्ट एक्सपेरिमेंटल वे में, वैसे तो जो रीडिंग्स आ रही होगी वो उसके मुताबिक फिल करनी है। मैं जस्ट इसको समराइज़ और शॉर्ट वीडियो बनाने के तौर पे आपको डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूँ। उस ज़ुमरे में मैंने ये सोल्यूशन मैनुअल को रिप्रेजेंट यहाँ पे किया है। फर्दर मोर damping के अगर हम बात करें तो अगर हम पहले रीडिंग की बात करें तो I is equal to zero ampere के ऊपर वोल्ट जो है वो ज़ीरो है, उसके मुताबिक जो sixty seven point zero one seconds में जाके ये अपने आप को स्टेबल करता है, जो तकरीबन तकरीबन डेढ़ मिनट है। फर्दर मोर जो है पॉइंट टू एम्पेयर अगर आप देते हैं और वन वोल्ट में, अब वन वोल्ट और पॉइंट टू एम्पेयर कहाँ से मेजर करेंगे आप? यहाँ पे जो ये सप्लाई लगी हुई है इसके अंदर आपके दो एम्पेयर आते हैं और वोल्टेज जो है वो आप वेरिक के ज़रिए एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि ट्वेंटी फोर वोल्ट आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। ये जो वेरिक है इसका, ये ट्वेंटी फोर वोल्ट वेरिएबल का है, ठीक है, उसके मुताबिक आप इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो अगर आप पॉइंट फोर यानी पॉइंट टू के बाद पॉइंट फोर एम्पेयर अप्लाई करें टू वोल्ट के साथ, तो ये ट्वेंटी वन सेकेंड्स में अपने आप को स्टेबल कर लेगा। और उसके मुताबिक oscillations कितनी होंगी, मतलब चक्कर कितने कंप्लीट करेगा। चक्कर क्या होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक का, तो कितनी देर में ये अपने चक्कर कर रहा है और कितने करेगा एक ऑस्कलेशन में, वो यहाँ पर हम इसमें पता लगाते हैं। तो पहले वाले रीडिंग के ऊपर वो अट्ठाईस चक्कर करेगा, दूसरी वाली में उन्नीस, फिर दस करेगा और इस तरीके से सौ ऑन ये चीज़ होगी। उसके मुताबिक अगर आप डैम्पर अप्लाई कर देते हैं तो फिर ज़ीरो वोल्ट के ऊपर टू पॉइंट वन सेवन वन सेवन के ऊपर स्टेबल कर लेगा और इतने वोल्ट पे इतने और इतने वोल्ट पे इतने जल्दी स्टेबल अपने आप को कर सकता है। अच्छा, हम अगर I is equal to zero यानी I is equal to zero ampere रखें और ज़ीरो वोल्ट पे रखें तो ये अपने आप को कितने स्टेबल करेगा और कितने Amplitude इसके आ रहे होंगे, उसे हम रीडिंग वाइज कैलकुलेट अगर करें तो ये ऑब्जर्वेशन कॉलम पहले वाले का इस तरह बनता है, ठीक है, अट्ठाईस रीडिंग के मुताबिक। तो इसके अंदर हम मुख्तलिफ़ एम्पलीट्यूड्स को निकालते हैं और ये जो एम्पलीट्यूड्स हमारे होते हैं इसे हम फाइंड आउट करते हैं अपने रीडिंग्स, कैलकुलेशंस और दीगर तरीक़ों से, जिसको हम यहाँ पे इसे फिल करते हैं। अब इसको फिल करने के लिए यहाँ पे Amplitude की ज़रूरत होती है हमें, टाइम पीरियड है, damping है, logarithmic वैल्यूज़ हैं, तो उसके मुताबिक हम इस चीज़ को हासिल कर रहे होते हैं। जैसे हमने टू सेकेंड्स में इसको मेजर किया, फिर four point three four second में मेजर किया, फिर सिक्स पॉइंट, तो ये मुख्तलिफ एम्पलीट्यूड्स की वैल्यूज़ आ रही होती हैं जो I is equal to zero ampere और V is equal to zero volts के ऊपर हमें यहाँ पे दिखती हैं। तो उसके मुताबिक हम इसकी एडजस्टमेंट करते हैं और उसे फिल करते हैं। अच्छा, उसके बाद जब डैम्पर हमने ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो वोल्ट और ज़ीरो एम्पेयर का मतलब डैम्पर अप्लाई नहीं किया हुआ तो रीडिंग ये वाली आती है। लेकिन जब हम डैम्पर अप्लाई कर देते हैं ना, जिसमें I is equal to zero point two volt ampere हैं और वोल्ट वन वोल्ट हैं, तो उसके मुताबिक डैम्पर की हमारी फिर ये वैल्यूज़ आती हैं। अब अगर डैम्पर हम थोड़ा और बढ़ा दें, डैम्पर और बढ़ाने का मतलब ये जो इसका वेरिक है ये थोड़ा सा आप और आगे बढ़ा दें तो वो वन वोल्ट हो जाएगा, वन वोल्ट से टू वोल्ट हो जाएगा। तो उसके मुताबिक इसमें देखें टाइम पीरियड कम है क्योंकि ये स्टेबल जो है अपने आप को सोलह सेकंड्स में कर लेता है। Sixteen second is the minimum time in which the torsion pendulum is stable to it in minimum kind of seconds. और इस हिसाब से इसके Amplitude कम होते जाते हैं। Amplitude कम कैसे होता है, देखें मैं इस पर समझाता हूँ। वन पॉइंट सिक्स सेकेंड के ऊपर आपने वन पॉइंट सिक्स सेकेंड लिया, उस पर जो रीडिंग आई थी ना Amplitude की, वो थर्टीन पॉइंट फाइव थी। मतलब, मतलब जब आपने छोड़ा उसको तो ये पूरा घूम के वापस आया और उस वक्त वन पॉइंट सिक्स सेकेंड में three thirteen point five reading आई, मतलब ये वाली रीडिंग आई उस वक्त, ठीक है। तो आपको बड़ी गौर से इसको देखना पड़ेगा जब ये रीडिंग दरमियान में आ रही होगी उसके मुताबिक, ठीक है। और ये कैसे आएगी, यहाँ से छोड़ा, यहाँ पे थर्टीन पॉइंट फाइव, तो उसके मुताबिक ये चीज़ होती है। तो ये damping मेजरमेंट होती है। अब उसके बाद जब आप damping कम करेंगे इस वाले कॉलम में, जो कि आपने ज़ीरो पॉइंट टू एम्पेयर दिया हुआ है और वोल्ट जो है वन वोल्ट दिया हुआ है, तो दो सेकंड में, यानी कि आपका एक सेकंड गुजरा और दो सेकंड गुजरा, तो उस वक्त आपको देखना है इस वक्त मेरा स्केल कितने Amplitude पे है, तो वो seventeen point eight seconds, seven, seventeen point eight units होगा। जैसे कि आपने यहाँ से लेके ये छोड़ा तो यहाँ पे आके यहाँ पे वो चीज़ रुक जाएगी और उस वक्त जो Amplitude आएगा वो सेवनटीन पॉइंट एट यूनिट्स है, यानी कि इस तरीके से। तो ये चीज़ मेजरमेंट आपको होगी और जो डैम्पर में जिसमें अप्लाई करेंगे ही नहीं ऑब्वियसली उसमें आपकी रीडिंग ज़्यादा होगी और विदाउट डैम्पर में इसको टाइम भी ज़्यादा लगेगा। तो ये कैलकुलेशन और दीगर चीज़ों के ज़रिए से फुलफ़िल आप करेंगे। फर्दर मोर के इसके ऊपर डैम्पर आपने कितना अप्लाई किया है, इसके ऊपर कितना किया है, वो जस्ट यहाँ पे फिल है, इसकी ऑब्जर्वेशन हम अभी देख लेते हैं। फर्दर मोर इसके सवाल हैं जो अपनी वर्डिंग्स में आप करेंगे। इसका एक ग्राफ बनता है, क्योंकि रीडिंग्स कितनी है, ऑब्जर्वेशन कॉलम की तीन है, तो ये ग्राफ्स आप बनाएंगे। ये आईटीसी में आपने सीखा हुआ किस तरीके से रीडिंग्स का ग्राफ बनाया जाता है। अगर किसी को ग्राफ बनाना नहीं आता तो मुझे बता दें, मैं आपको अपनी डेमोन्स्ट्रेटेड वीडियो के ज़रिए भी समझा दूंगा कि वीडियो, वीडियो में कि किस तरीके से ग्राफ बनाया जाता है रीडिंग्स का एक्सेल के अंदर, तो मैं गाइड कर दूंगा आपको उसके लिए। तो यहाँ तीन रीडिंग्स ऑब्जर्वेशन कॉलम की हैं, ये वाली, ये वाली और ये वाली। तो उसके मुताबिक जो है आपको तीन ग्राफ यहाँ पे बनाने होंगे, ठीक है। और फिर ये मेंशन हो जाएगा यहाँ पे इस तरीके से। तो मैं एक एक्सपेरिमेंट करा के दिखा देता हूँ थोड़ा सा जल्द से जल्द, ताकि आपको रीडिंग का अंदाज़ा हो जाए और ये कैसा आ रही है। सबसे पहले तो वो रीडिंग मैं दिखाता हूँ जिसमें डैम्पर आपने कम दिया हुआ है, ठीक है, डैम्पर आपने कम दिया हुआ है, तो डैम्पर या तो दिया ही नहीं है, पहले तो उसकी बात करते हैं। देखिए ऑफ हुआ हुआ है, डैम्पर मैंने कुछ भी नहीं दिया हुआ, ठीक है। तो मैं यहाँ से देता हूँ छोड़ के और रिपीट करता हूँ। देखें अब 2.17 फिर 4 फिर इस तरह करते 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 ये मुख्तलिफ एम्पलीट्यूड्स आ रहे होंगे, ठीक है। इस वक्त जो एम्पलीट्यूड आ रहा है, लेट से इसको गौर करें अगर हम 11.1 आ रहा है, तो 11.1 का जो एम्पलीट्यूड आ रहा होगा ना इस वक्त, वो तकरीबन 26 सेकेंड इस वक्त हो गए होंगे, तो उसके मुताबिक ये चीज़ आई है, ठीक। तो उसके हिसाब से हमने इसकी एडजस्टमेंट और वो सब की। अब उसके बाद जो है मैं 0.2 एम्पेयर और 1 वोल्ट के मुताबिक ये रीडिंग निकाल के दिखाता हूँ कैसे निकालेंगे। सबसे पहले तो हम इसको माइन्यूट कर लेंगे वोल्टेज को और थोड़े से बढ़ा लेंगे और सप्लाई ऑन कर देंगे, ठीक है। सप्लाई मैंने ऑन करी, तो अब मैं डैम्पर को यहाँ पे स्टॉप करता हूँ और वापस लेके मैं बल्कि डैम्पर फिफ्टी परसेंट लेता हूँ पहले तो। ये वेरिक लेके मैंने फिफ्टी कर लिया और ये वेरिक भी तकरीबन फिफ्टी है, ठीक है, फिफ्टी परसेंट। अब उसके बाद मैं डैम्पर अप्लाई किया हुआ है और यहाँ से छोड़ता हूँ। अब देखें अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश कर रहा है जल्द से जल्द से जल्द से जल्द, ठीक है। तो दो सेकंड बाद Amplitude क्या होगा, दस सेकंड बाद Amplitude क्या होगा, बीस सेकंड बाद Amplitude 11.2 होगा और वो इस तरह से चल भी रहा है। देखें इस वक्त 11.2 ही था दस सेकंड के बाद, और इस तरह सो ऑन टू that वो चीज़ कम होती रहेगी, ठीक है। तो आप इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं, उसके मुताबिक इसमें वो चीज़ इम्प्लीमेंट भी होगी। तो आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को ये स्टेबल करेगा। अब इस चीज़ को अगर मैं दोबारा रिपीट करूँ ज़ीरो पॉइंट फोर एम्पेयर और टू वोल्ट के लिए, तो उसमें डैम्पर के तौर पे अप्लाई करने के लिए मैं दिखाता हूँ आपको। मैं डैम्पर इसका फुल कर देता हूँ और ये लास्ट रीडिंग में मैं ऑब्जर्व करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है।
तो इसके मुताबिक मैं इसे पीछे लेके जाता हूँ और छोड़ देता हूँ। अब देखिए लास्ट रीडिंग है ये वाली जिसके ऊपर मैं करके दिखा रहा हूँ। तो ये डैम्पर देखें कितनी जल्दी कर रहा है। अभी Amplitude क्या चल रहा है, सेवन सिक्स। तो सेवन सिक्स किस पे चल रहा था, तकरीबन नाइन पॉइंट सिक्स सेकेंड। अब सोलहवें सेकंड के ऊपर ज़ीरो हुआ होगा, तो देखें सोलहवां सेकंड तकरीबन अभी चल रहा होगा और ये तकरीबन तकरीबन ज़ीरो हो जाएगा सिक्सटीन फिफ्टीन सेकंड के ऊपर आके। तो ये ऑब्जर्वेशन है जो इसमें मुझे दिखानी थी और सिखानी थी। आज के सेशन को यहाँ पे हम एंड करते हैं। बाकी मैंने तकरीबन चीज़ें समझा दी हैं इस पर। कोई सवाल किसी का हो तो आप लोग पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।